आपकी लैट्स की मसल को पहले स्क्वीज करना है, ये आपने स्क्वीज कर लिया यहाँ से, अब वेट को खींचना है गाइस। ये देखिए गाइस, स्ट्रेच एंड ये स्क्वीज नीचे। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है गौरव एंड गाइस आज मैं आपके साथ शेयर करूँ कंप्लीट बैक का वर्कआउट। मैं वार्म अप कर चुका हूँ। मैं आपको हर वीडियो में कहता हूँ आपको वार्म अप जरूर करना है ताकि आपको इंजरी के चांसेस कम से कम हो। तो गाइस अब हम अपनी स्टार्ट करते हैं पहली एक्सरसाइज जो कि है डेडलिफ्ट। डेडलिफ्ट हम स्टार्टिंग में इसलिए रहे हैं क्योंकि ये कंपाउंड एक्सरसाइज है, आपके हेड से लेकर टो तक सारी मसल्स यूज होती हैं और आपकी स्ट्रेंथ भी बिल्ड होती है और आपका बॉडी पोस्चर, आपकी लोअर बैक, आपकी अपर बैक, पूरी बॉडी को अच्छी लुक देता है, एक स्ट्रेंथ देता है। सो गाइस हम पहले स्टार्ट करते हैं डेडलिफ्ट से। सो गाइस डेडलिफ्ट में सबसे मेन बात का ध्यान रखनी है आपको स्टांग, आपको खड़ा कैसे होना है गाइस। भाई ये देखिए, आपके जो फीट है हल्के से आउटर हो, शोल्डर विथ पे फीट है आपके और हल्के से ऐसे हो, गोज डाउन स्ट्रेट। आप ग्रिप चाहें तो दोनों ये रखते हैं और एक आप अल्टरनेट भी रख सकते हैं। अभी लाइट वेट है तो आप दोनों अपर हैंड ग्रिप रख सकते हैं। ये नीचे, chest out, back straight and breathe in and up, go straight and down, down and then up. Guys इसको हम डेडलिफ्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि वेट को हमने डेड करना है। अब ये गए, वेट को डेड किया, वापिस से chest up, straight posture and up, goes down slow, again posture, chest out, breathe in and up. Guys ये हमारी बैक की फर्स्ट एक्सरसाइज डेडलिफ्ट, जिसके हम लेंगे पांच सेट। पहला गाइस हम लाइट से स्टार्ट करेंगे, रैप लेंगे ट्वेल्व, देन लेंगे टेन, देन एट, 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 बारह, दस, आठ, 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 ये रहेंगे पांच सेट। फर्स्ट है डेडलिफ्ट। सो गाइस अब आते हैं हमारी सेकंड एक्सरसाइज पे जो कि है bent over row. So guys इसमें भी हम रखेंगे upper hand grip. So guys कैसे करनी है, सेम आपके है, शोल्डर विथ पे आपके फीट हैं, हल्के से आउटर है, हाथ जो है थोड़े नीचे साइड में हो यहाँ से, एंड पूरा एक जैसे डेडलिफ्ट करते हैं वैसे आप खड़े हो जाए, and now goes down slow and then row. ये नीचे हल्का सा नीचे एंड अप। आपकी नेक को ऐसे नहीं रखना, नेक को नीचे की तरफ रखना है ऐसे, and then row. Breathe in, breathe out, hold, stretch, ये स्क्वीज, ये स्ट्रेच, ये स्क्वीज। जो आपकी रोड है गाइस वो आपके बेली बटन पे आएगी। ये जो आपका बेली बटन होता है गाइस, उस बेली बटन पे ये झटके मार के इसको ये नहीं करना, नॉर्मल गया, बस हाथों से आपके वेट पुल होना चाहिए। इसको कहते हैं बेंट ओवर रो। गाइस इसके हम लेंगे चार सेट, रैप लेंगे twelve, twelve, ten, ten. So guys अब आते हैं हमारी थर्ड एक्सरसाइज पे जो कि है टी बार। गाइस ये देखिए कैसे करनी है, आपको ये हैंडल चाहिए, वही आपकी पैर ग्रिप गाइस हल्की सी wide, chest out, back straight and just pull. Guys ये वेट को आपने ऊपर स्क्वीज, ये जो वेट है गाइस आपकी चेस्ट लोअर चेस्ट पे आएगा एंड आपकी जो एल्बो है गाइस एल्बो से आपको वेट को लिफ्ट करना है। ये ऊपर स्क्वीज किया, स्ट्रेच, फेस सामने, ना ज़्यादा ऊपर ना ज़्यादा नीचे, फेस सामने की तरफ, ये स्क्वीज, स्ट्रेच, ये स्क्वीज, और झटके मारेगा इसको ये नहीं करना, आपको आराम से ये स्क्वीज किया, नीचे स्ट्रेच, ऊपर स्क्वीज, स्ट्रेच एंड ये गाइस स्क्वीज। तो गाइस ये हमारी थर्ड एक्सरसाइज टी बार, जिसके गाइस हम लेंगे चार सेट, पंद्रह रैप, बारह रैप एंड दस रैप। सो गाइस अब आते हैं हमारी फोर्थ एक्सरसाइज पे जो है सिंगल आर्म रोइंग। गाइस आपको एक हाथ रखने के लिए बेंच चाहिए, चाहे तो आप डंबल के रैक पे भी कर सकते हैं या फ्लैट बेंच पे भी कर सकते हैं। मैं इंक्लाइन बेंच के ऊपर हाथ रखने के लिए कर रहा हूँ। गाइस कैसे करेंगे, एक डंबल लीजिए, हाथ में ग्रिप रखिए, चेस्ट आउट, नीचे स्ट्रेच एंड ये स्क्वीज, बस नीचे थोड़ा स्ट्रेच एंड ये guys squeeze, stretch and guys ये स्क्वीज हो गया। आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेच करने की जरूरत नहीं है ये गाइस, इसमें शोल्डर यूज होएगा, आपकी जो बैक की मसल है वो गाइस इतने में स्ट्रेच हो चुकी है बस। अब ये आपने स्क्वीज किया, दोनों पैर गाइस आप साथ में रख सकते हैं, चाहें तो आगे पीछे रख सकते हैं, मैं प्रेफर करता हूँ दोनों साथ में, हाथ ग्रिप ऐसे, ये स्ट्रेच एंड यहाँ को आपके साइड में लाके स्क्वीज, स्ट्रेच एंड ये गाइस स्क्वीज, ये स्ट्रेच एंड स्क्वीज। गाइस आपको मैं सेकंड हैंड से दिखाता हूँ इस तरफ से। गाइस ये हैंड रखा, अब ये स्क्वीज, ये स्ट्रेच किया हमने, अब ये स्क्वीज, फेस सामने, स्ट्रेच, स्क्वीज, स्ट्रेच, ये स्क्वीज, इतना ही करना है बस, ये ऊपर लाके स्क्वीज। गाइस अल्टरनेट करेंगे हम हैंड्स को वन बाय वन। गाइस इसके हम लेंगे चार सेट, रैप्स लेंगे पंद्रह, बारह, दस, आठ। सेम करेंगे हम सेकंड हैंड से, हैंड से भी। गाइस ये हमारी fourth exercise single hand rowing. तो गाइस अब आते हैं हमारी फिफ्थ एक्सरसाइज पे जो कि है सीटेड रोइंग। गाइस इसको हम करेंगे केबल के ऊपर। केबल गाइस आपको एक फ्लैट बेंच चाहिए, केबल को आप अपने एडजस्टमेंट के हिसाब से कर सकते हैं, ज़्यादा लो भी रख सकते हैं या थोड़ा हाई भी रख सकते हैं। जो लैट पुल डाउन होता है गाइस उस मशीन के नीचे भी कई मशीनों में दे रखा होता है, बट मैं प्रेफर करता हूँ केबल के ऊपर ही, क्योंकि केबल को गाइस हम अपने मुताबिक सेट कर सकते हैं। सो गाइस इसको मैं कर रहा हूँ हमारी लोअर चेस्ट के नीचे तक के लिए एडजस्ट। गाइस कैसे परफॉर्म करना है ये देखिए।
ये हल्का सा आपने आगे स्ट्रेच करना है एंड ये लोअर चेस्ट के नीचे आपको लाके स्क्वीज करना है। हल्का सा आगे स्ट्रेच करना है, बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रेच करने से गाइस कोई बेनिफिट नहीं है। आपकी जो बैक की मसल है वो उतनी ही स्ट्रेच होएगी जितनी है, बाकी आपका शोल्डर यूज होएगा, उसका कोई यूज नहीं है गाइस। इसलिए आपको हल्का सा आगे स्ट्रेच करना है एंड यहाँ पर आके स्क्वीज। और गाइस कई लोग बहुत ज़्यादा वेट डाल के ये गए स्ट्रेच और ये झटका मारेंगे गाइस, ये गलत है, ये नहीं करना। आपको हल्का सा आगे स्ट्रेच और वहीं से आपकी एल्बो को खींचते हुए आपकी बैक की मसल को स्क्वीज करना है। ये आपने हल्का सा आगे स्ट्रेच किया, अब यहीं से आपने स्क्वीज, ये हल्का सा आगे स्ट्रेच और वहीं से ही आपकी बैक की मसल को स्ट्रेट स्क्वीज, पीछे झटका मारने की जरूरत नहीं है, हल्का सा आगे स्ट्रेच, यहीं पर ये गाइस स्क्वीज। सो गाइस ये हम फिफ्थ एक्सरसाइज सीटेड रोइंग, जिसके गाइस हम लेंगे तीन सेट पंद्रह बारह बारह। सो गाइस अब आते हैं हमारी सिक्स एक्सरसाइज पे, जो कि है लेट पुल डाउन। गाइस इसकी ग्रिप गाइस बहुत ज़्यादा वाइड नहीं रखनी या बहुत ज़्यादा क्लोज नहीं रखनी, जहाँ ये गाइस आपका कर्व दिख रहा है, कर्व पे आपका हैंड फिनिश हो जाना चाहिए। गाइस ये देखिए, थंब चाहे तो आप ऊपर रख सकते हैं, थंब चाहे तो अंदर रख सकते हैं, कोई खास मैटर नहीं करती गाइस। गाइस आपको पहले बैक को इन्वॉल्व करना है, ये गाइस आपकी अब बैक को पहले इसमें स्क्वीज कर लिया, अब आपको आराम से वेट पुल करना है गाइस। ये देखिए बस इसमें बहुत ज़्यादा आपको वेट खोलना नहीं है ऐसे गाइस, जो आपकी लेट्स मसल थी वो खट जाएगी। आपकी लेट्स मसल को पहले स्क्वीज करना है, ये आपने स्क्वीज कर लिया यहाँ से, अब वेट को खींचना है गाइस। ये देखिए गाइस स्ट्रेच एंड ये स्क्वीज नीचे, ये स्ट्रेच एंड गाइस ये नीचे की तरफ स्क्वीज। ये है गाइस आपकी lat pull down, sixth exercise guys. Guys इसके हम रेप्स लेंगे पंद्रह पंद्रह पंद्रह, तीन सेट लेंगे गाइस। ये हमारी last exercise. I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर गाइस कोई भी आपका फिटनेस से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। एंड गाइस अभी कभी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज अभी कभी सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much guys, मिलते हैं अगले वीडियो में। राधे राधे।